Hello friends, today we will study some uses. देखिए आज हम कुछ जो वर्ड होते हैं जिनका हम यूज़ करते हैं उनके बारे में स्टडी करेंगे। देखिए ये टू वर्ड्स है, फर्स्ट है हमारा इनस्टीड ऑफ और सेकंड है हमारा beside. अब देखिए फर्स्ट देखते हैं हम इनस्टीड ऑफ। देखिए इनस्टीड ऑफ कहता है के बजाय, ठीक है, इसका अर्थ होता है के बजाय। और देखिए ध्यान रखिए हमें हमेशा जो है इनस्टीड के बाद में ऑफ का यूज होता है। देखिए कई बार ये एरर में भी पूछ लिया जाता है सेंटेंस जो है, ये ध्यान रखने वाली बात है कि इनस्टीड के बाद में हमेशा ऑफ प्रीपोजिशन का यूज होता है। अब देखिए ये देखना कि हमारे जो इनस्टीड ऑफ का जो प्रयोग है वो कहाँ होता है, ठीक है। तो इनस्टीड ऑफ का अर्थ के बजाय या के स्थान पर, अर्थात देखिए दो वस्तु में से एक को हमें सिलेक्शन करना है। हमारे पास दो दो वस्तुएं हैं और उनमें से हमें एक का यूज करना है। अर्थात जब एक वस्तु के स्थान पर दूसरी वस्तु का प्रयोग किया जाता है तो वहां पर हम इंस्टीड ऑफ का प्रयोग करते हैं। अब देखिए इंस्टीड का प्रयोग कहाँ करेंगे हम, दोनों नाउन के बीच में यूज करेंगे। देखिए पहले हम उस नाउन को यूज करेंगे जिसको हम स्वीकार कर रहे हैं, जिसका हम उपयोग कर रहे हैं, जिसका हम यूज कर रहे हैं, और जिसका उपयोग नहीं कर रहे हैं उसको हम बाद में यूज करते हैं उसको। अब देखिए इसका जो है हमारा स्ट्रक्चर है, देखिए किसी भी सेंटेंस का सबसे महत्वपूर्ण होता है उसका स्ट्रक्चर। तो पहले हम सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब, जो सा भी सेंटेंस जिसमें है पास्ट में, प्रेजेंट में या फ्यूचर में जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग हमारी वर्ब लगेगी। अब देखिए यहाँ पर जो है नाउन जिसका हम उपयोग करना चाह रहे हैं, जो हम जिसे प्रीफरेंस दे रहे हैं, अब जिसको प्रीफरेंस नहीं दे रहे वो लास्ट में और उसके बीच में इनस्टीड ऑफ का प्रयोग करते हैं। देखिए इसमें दिया हुआ हमने चाय के बजाय दूध पिया, हमने चाय के बजाय दूध पिया, तो हमने देखिए अब चाय थोड़ी पी हमने, चाय तो नहीं पी हमने, हमने पिया दूध पिया, ये दूध हमने पिया है। सेंटेंस हमारा हो गया पास्ट इंडेफिनिट में। तो we drink, हमने क्या ड्रिंक मिल्क, हमने दूध पिया, किसके स्थान पर, इनस्टीड ऑफ टी, चाय के स्थान पर। तो देखिए टेंस हमारा कोई सा भी है, चाहे फ्यूचर में है चाहे प्रेजेंट में है, उससे कोई हमारा लेना देना नहीं है। मेन चीज है हमारे, देखिए दोनों नाउन है, मिल्क भी नाउन हो गया, टी भी नाउन हो गया, तो दोनों नाउन के बीच में हम क्या करते हैं, इंस्टीड ऑफ का यूज करते हैं।
देखिए सेकंड सेंटेंस है, वह दिल्ली के बजाय आगरा गया। वह दिल्ली के बजाय आगरा गया, तो वह कहाँ गया? आगरा गया, दिल्ली नहीं गया, जाएगी, सॉरी। तो देखिए इसमें हमारा जाएगी सेंटेंस हो गया फ्यूचर, राइट। तो she will go, वह जाएगी, कहाँ जाएगी? आगरा, गो टू आगरा, आगरा जाएगी। कहाँ नहीं जाएगी? इंस्टेड ऑफ दिल्ली, दिल्ली के बजाय वह आगरा जाएगी। तो इसका देखिए बहुत अधिक यूज होता है, हम जो इंस्टेड ऑफ है उसका बहुत अधिक जो है यूज किया जाता है। देखिए एरर में तो अक्सर वो इसका यूज किया जाता है। अब देखिए <clears throat> second use हमारा क्या है, beside है। अब देखिए beside का अर्थ समझिए क्या होता है। beside, beside का जो अर्थ होता है के अलावा या के अतिरिक्त, अर्थात दोनों नाउन का यूज किया गया इसमें, दोनों वस्तुओं को प्रयोग किया गया, दोनों वस्तुओं का उपयोग किया गया इसमें, राइट। तो जब दोनों वस्तुओं का उपयोग किया जाता है तो वहां पर <clears throat> beside का प्रयोग किया जाता है। देखिए वहां इंस्टेड ऑफ में तो हम एक वस्तु को यूज कर रहे थे, एक का नहीं कर रहे थे, लेकिन इसमें क्या होता है दोनों को हम जो है यूज करते हैं। तो इसका देखिए स्ट्रक्चर हमारा हो गया सब्जेक्ट, वर्ब, नाउन, बिसाइड्स और नाउन, राइट। तो दोनों का जो है हमारा यहाँ पर दोनों नाउन के बीच में beside का प्रयोग किया जाता है। देखिए हमने सेब के अतिरिक्त केले भी खाए। देखिए यहाँ तो दोनों चीज खाई भाई, सेब भी खाया और केले भी खाए उसने, राइट। तो we eight, देखिए टेंस हमारा वही देख लीजिए, टेंस का ध्यान रखें, टेंस हमारा पास्ट इंडेफिनिट है, तो इसलिए वर्ब की ईट की सेकंड फॉर्म का ही हमने यहाँ यूज करा है, राइट। ई ए टी ईट हमारी फर्स्ट फॉर्म होती है और एट हमारी जो है इसकी सेकंड फॉर्म होती है, eaten, E A T E N, और ईटन हमारी थर्ड फॉर्म होती है। तो सेकंड फॉर्म देखिए पास्ट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव में सेकंड फॉर्म हम यूज करते हैं। तो we eight बनाना, हमने केले खाए, बिसाइड्स एप्पल, सेब के अतिरिक्त, राइट, हमने सेब के अतिरिक्त केले भी खाए। तो यहाँ पर देखिए दोनों वस्तुओं का हम उपयोग कर रहे हैं, बनाना भी खा रहे हैं हम और एप्पल्स भी हम खा रहे हैं, दोनों वस्तुओं को खा रहे हैं। देखिए सेकंड सेंटेंस देखिए, मैं हिंदी के अतिरिक्त अंग्रेजी भी बोलता हूं। तो देखिए सेंटेंस हमारा कौन सा हो गया, प्रेजेंट इंडेफिनिट, ता हूं आ रहा है इसमें, ठीक है। तो I speak English, मैं अंग्रेजी बोलता हूं, beside हिंदी, हिंदी के अतिरिक्त। अर्थात देखिए इस सेंटेंस को पढ़ने से हमें लग रहा है कि दोनों काम करता है, वो इंग्लिश भी बोलता है और हिंदी भी बोलता है, ठीक है ना। एक चीज का थोड़ा सा और ध्यान रखें, देखिए beside, B E S I D E, देखिए beside का जो यूज है इसका, इसका यूज होता है पास में, पास में। जैसे हम कहते हैं ना प्लीज सिट beside मी, कृपया मेरे पास में बैठिए। तो देखिए उसमें इसमें अंतर होता है हमेशा, उसमें besides B E S I D E S, उसकी स्पेलिंग ये होती है। ये beside होता है, इसका अर्थ होता है पास में। इसका जैसे हम सेंटेंस बना सकते हैं इसमें, please, please sit beside, B E S I D E, beside me. तो इसका अर्थ होता, हो जाएगा कृपया मेरे पास में बैठिए। अब देखिए यहाँ पर यदि एस लगा देंगे तो अर्थ इसका चेंज हो जाएगा, तो ध्यान रखिए इसका एस में ही बहुत, यदि एस को हटा देते हैं तो सारा अर्थ ही इसका चेंज हो जाता है। तो देखिए इनका प्रयोग जो है हम beside और इंस्टीड का बहुत अक्सर जो है किया करते हैं इनका। ठीक है, okay, thank you very much. If you like this video please subscribe this channel.